नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आ रहा हूं वो हारिस सुल्तान का वीडियो है और इन्होंने जो कश्मीर में हुआ है उसके ऊपर वीडियो बनाया है। चलिए देखते हैं कि क्या कह रहे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि दुनिया भर से अब जम्मू कश्मीर में हुए जो हमले के के ऊपर सपोर्ट मिलना शुरू हो गया है और ख़ास तौर पर क्रिकेट कम्युनिटी से हमें सपोर्ट मिलना शुरू हुआ है। भारतीय क्रिकेटरों ने तो नहीं दिया है। एक तो हसन अली, स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ। हसन अली ने, जो पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं, उन्होंने क, कल परसों अपनी स्टोरी में, इंस्टा स्टोरी में वो शेयर किया था, जिसमें जम्मू कश्मीर वाली तस्वीर थी और all eyes on Vaishno Devi attack की बात हो रही थी। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं ट्रेविस हेड, उन्होंने भी सेम वही शेयर किया है। उन्होंने भी सपोर्ट जताया है, दुख जताया है और इसके ख़िलाफ़ बोला है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो सपोर्ट आप दिखा रहे हैं, आप हमारे साथ खड़े हैं। इसके अलावा जो आ, अपने वो आ, साउथ अफ्रीका वाले कौन से हैं, किशन महाराज, क्या नाम है उनका, केशव महाराज, उन्होंने भी सेम वही शेयर किया है कि भाई we support, we stand with India, Jammu Kashmir के साथ हम हैं, वैष्णो देवी अटैक के खिलाफ भाई ऑल आइज ऑन वो दिया है। इसके अलावा जो यूएसए के क्रिकेटर हैं, जो इंडियन मूल के हैं, नेत्रवलकर, उन्होंने भी सेम किया है। तो धीरे धीरे अब सपोर्ट आना शुरू हुआ है और लोगों ने बात करनी शुरू की है। जब इतने बड़े लोग बात करते हैं, अलग अलग देशों के लोग बात करते हैं, तो उनके जो फॉलोअर्स हैं मिलियंस में, हज़ारों में है, लाखों में है, उनके फॉलोअर्स तक ये बात पहुंचती है, फिर वो चीज़ों को शेयर करते हैं, फिर वो दूर दूर तक फैलती है चीज़ें, तो लोगों को जानकारी मिलती है कि एक्चुअली हो क्या रहा है। तो ये है कि जो बाकी लोग हैं वो एक आंख बंद करके करते हैं कि सिर्फ हमारा मतलब है बस वही करेंगे हम, बाकी सब कोई मतलब नहीं है, बस हमारा मतलब फ़िलिस्तीन से बस वही करेंगे, बाकी से कोई मतलब नहीं है, गाज़ा से वही करेंगे और कोई मतलब नहीं, बाकी जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। तो ये जो वन साइडेड फॉर्मूला लोगों ने लगाया, अब उसका ये जवाब मिलना शुरू हुआ है कि चीज़ें वन साइडेड नहीं होती। अगर गाज़ा में मासूम मर रहे हैं तो वहाँ भी दुख है, और अगर जम्मू कश्मीर में मासूम मर रहे हैं तो वहाँ भी दुख होना चाहिए और दुख है। लेकिन इधर वाले को लोग गोल कर जाते हैं, सिर्फ वहीं वाले को लोग सपोर्ट करते हैं। प्रॉब्लम ये है। तो ये दोगला रवैया अब चलेगा नहीं, अब दुनिया भी समझ चुकी है, इंटरनेट का ज़माना है, मामला चालू हो चुका है। तो चलिए अब इस पर हारिस सुल्तान क्या कह रहे हैं ज़रा देखते हैं।
अभी मैंने क्रिकेट के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, लेकिन उसके बाद अभी मैंने ख़बर देखी पूरे सोशल मीडिया के ऊपर आई हुई है। इसको मेरा ख्याल रईसी है इस, इस जगह का नाम, जो कि कश्मीर में है, और लग ऐसे रहा है कि कश्मीर में फिर से आग लगाने की कोशिश की जा रही है। जहाँ पे हमने सक्सेस स्टोरी देखी है, कश्मीर में दहशतगर्दी को कंट्रोल किया गया, लेकिन पता नहीं कौन सी ताकतें पीछे हैं। मैं नहीं ये कह सकता कि ये हमारी तरफ से ये हरकतें इस तरह की की जा रही हैं, लेकिन इन लोगों को कोई असला देता, इन लोगों
नहीं, क्यों आप क्यों नहीं कह सकते? ये तो ओपन मार्केट में है हारिस भाई, ठीक है आप पाकिस्तानी हैं, लेकिन सच तो बोलेंगे ना।
अभी कुछ दिनों पहले ही जो पाकिस्तान के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर से स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ, उन्होंने कहा कि कश्मीर के लिए हम 300 बार लड़ाइयाँ लड़ेंगे भारत से। उस लड़ाइयाँ लड़ने का इस बयान का क्या मतलब है? वो सैयद सलाउद्दीन, वो मसूद अजहर, वो हाफिज सईद, ये लोग आके जब माइक पर जो बोलते हैं, वो लाइनें मैं बता नहीं सकता, दिखा नहीं सकता कि भारत की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। ये कौन बोलता है? ये पाकिस्तानी ही तो बोलते हैं। तो अगर आप ये कहते हैं कि ये पाकिस्तानी हमारी साइड से होता है कि नहीं होता है, इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता, तो मतलब थोड़ा सा अफसोस हुआ मुझे कि इतने सबूत होने के बाद भी कसाब कहाँ से आया था, प्रॉक्सी वॉर छेड़ रखी इतने सालों से, उसके बाद भी अगर आप जैसे लोग भी खुलकर नहीं बोलेंगे तो फिर कैसे होगा। खैर नहीं, ठीक है, आपके अपने विचार हैं, इट्स ओके, मतलब कोई ऑफेंसिव बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं सिर्फ अपना काउंटर दे रहा हूँ कि मतलब हमारा पक्ष ये है और जिसको दुनिया मानती भी है, बस ये कह रहा था।
इन लोगों के कुछ एजेंडाज होते हैं और ये अपने मकासद के लिए, अपने जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उनके हसूल के लिए इनको लोगों की जानों से कोई परवाह नहीं पड़ती, इसीलिए ये इस तरह की हरकतें करते हैं, दहशतगर्दी करते हैं, आम लोगों को मारते हैं ताकि जो स्टेट होती है वो प्रवोक हो, और फिर वो प्रवोक होती है तो जहाँ पे जब मिलिट्री ज़्यादा आती है तो ऑब्वियसली वहाँ पे जो वायलेंस है वो बढ़ जाता है। और ये कोशिश की जा रही है, आई होप कि ये सिचुएशन ज़्यादा आगे ना जाए। यूपी से अभी आइडेंटिटी, अभी मैं हिंदुस्तान टाइम्स को पढ़ रहा था भाई, अभी आइडेंटिटी कंफर्म नहीं हुई, बच्चों की तस्वीरें भी आ रही हैं, दस लोग मारे गए। यूपी से कुछ यात्री कश्मीर से गुजर रहे थे, किसी केव से जाके व्हाटएवर वो अपनी यात्रा के लिए आए थे। जिस तरह मुसलमान जाते हैं अरब में, शियाज जाते हैं ईरान इराक में अपनी यात्राएं करने, तो उसी तरह कुछ हिंदू लोग भी वहाँ पे बेचारे गए और वो बस पे थे, तो कुछ दहशतगर्दों ने उनके ऊपर गोलियां मारी और जिसकी वजह से जो बेचारा ड्राइवर था वो अपना कंट्रोल खो बैठा और खाई में गिर गई बस, और दस लोग मारे गए जिनमें मेरे ख्याल पाँच या छः बच्चे हैं। वीडियोस तो नहीं है, तस्वीरें देखी है मैंने, बड़ी ऑब्वियसली डरावनी है। लेकिन ये क्या हो रहा है अब, आपकी इतनी इन्वेस्टमेंट लगाई जा रही है इंडियन कश्मीर में, तो सुनने में यही आता है कि जो इंडिया के कश्मीरी लोग हैं अब उनके अंदर भी ये जो सो कॉल्ड आज़ादी की जो आग लगाई हुई थी वो अब उस तरह नज़र नहीं आती जैसे हमें प्रोपेगेट किया जाता था पहले कि जी कश्मीरी लड़ रहे हैं आज़ादियों के लिए। बड़ा सिंपल सा सोल्यूशन है। टेक्सास में आपको पता है वन परसेंट लोग हैं जो कहते हैं टेक्सास की इंडिपेंडेंट स्टेट होनी चाहिए, लेकिन इससे ज़्यादा उसकी कोई वैल्यू नहीं है। क्यों वो क्यों यूनियन में या फेडरेशन में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में रहना चाहते हैं? बिकॉज वहाँ पे कोई दोहरा म्यार नहीं है, दोहरा सलूक नहीं है। वहाँ पे इस तरह की जो जो फॉल्ट लाइंस बनाई जाती हैं वैसी एग्जिस्ट नहीं अब करती। यही वजह है जब आप अपने लोगों से अच्छा सलूक करते हैं तो जो भी वजूहात होती हैं, अब जैसे कश्मीर में ये तब से एक मामला छोड़ा हुआ है कि जी वो मुसलमान है वो हमारे साथ आएंगे, लेकिन वो भी अब देख रहे हैं, वो कहते हैं यार उधर तो आग लगी हुई है, खाने को आटे हैं कि पैसे नहीं है, हमने मजहब खाना तो नहीं है, होंगे हमारे मुस्लिम भाई, आधा हमारा आज़ाद कश्मीर उधर रह गया, लेकिन हमने उधर नहीं जाना, उधर आने की इनकी कोई ख्वाहिश नहीं है। तो जाहिर बात है जो इधर वाले लोग हैं वो फिर कहते हैं यार हमने इतनी मेहनत से इतने लोगों को मरवाया, इतना असला खर्च किया, हमारी फॉरेन पॉलिसी रही पिछले पचहत्तर साल से, वो तो नाकाम हो रही है। अब जब उनके लोगों के अंदर ही भड़क नहीं है तो क्या करें, उकसाएं इनको, इनको उकसाते हैं, कोई करते हैं दहशतगर्दी वगैरह, बंदे बुंदे मरेंगे इधर उधर से, फिर वो उसकी रिटेलिएशन में जो इंडियन फौज है वो भी फिर मारेगी कुछ लोगों को, फिर उसकी वजह से वो मारेगी।
आम लोगों को नहीं, वो मारेगी तो दहशतगर्दों को, लेकिन वो दहशतगर्द फिर वो घुसे होते हैं तो बीच में आम लोग भी मरते हैं। तो इस तरह एक रिजेंटमेंट और गुस्सा पैदा होता है आवाम के अंदर। ये पॉलिसी होती है, ऊपर से बड़े आराम से ऑर्डर दिया जाता कि भाई थोड़ी सी छेड़खानी करो, देखते हैं क्या होता है। नीचे सैकड़ों लोग मारे जाते हैं सिर्फ अपनी बड़ी पॉलिटिकल गेम की खातिर। तो क्वेश्चन ये पैदा होता है, मैं अब ये एज अ पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली मैं तो अपने लोगों के हवाले से बात करूंगा कि क्या मिल गया आपको पिछले पचहत्तर साल से करके। अयूब ने जब पैंसठ
बड़ा वैलिड पॉइंट हारिस भाई ने उठाया है, और अगर पाकिस्तानी हारिस भाई को सुनते हैं तो ये पॉइंट के बारे में सोचे जो ये पॉइंट उन्होंने उठाया कि क्या मिल गया आपको 76 इयर्स में, क्या मिला आपको और वहां के कश्मीरियों को क्या दिया आपने। बहुत वैलिड पॉइंट उठाया ये, ये छोटा मोटा पॉइंट नहीं है, बहुत वैलिड पॉइंट है। क्या मिला और वहां के कश्मीरियों को आपने क्या दिया? आपने वहां के कश्मीरियों को दुख दर्द दिए, मौत दी है, उनको रुलाया है, उनकी जनरेशन्स आपने ख़त्म की हैं, जिनमें कश्मीरी पंडित भी शामिल हैं, वो भी उसी कश्मीर के हैं। और असल कश्मीर तो कश्मीरी पंडितों का है, क्योंकि ऋषि कश्यप के नाम पर कश्मीर का नाम पड़ा था। उनको वहां से बेदखल किया गया, आप लोगों ने किया। उनका जेनोसाइड किया, आप लोगों ने किया, नरसंहार जिसे कहते हैं। आप लोग सुख चैन से नहीं रह सकते पाकिस्तान में, याद रखिएगा। आप लोगों को खुशी कभी नसीब नहीं होगी, आप लोगों को सुख कभी नसीब नहीं होगा, क्योंकि मजलूमों के खून से आपके हाथ रंगे। और जो पाकिस्तानी ये समझता है कि नहीं नहीं मेरा उससे क्या काम है, आप लोगों ने आवाज नहीं उठाई, इसलिए आप भी उसमें शामिल हैं, मुलव्वस।
की जंग हारी थी तो उसने कहा था मैं अगली दफा कुछ हजार कश्मीरियों के लिए अपने करोड़ों पाकिस्तानियों को कुर्बान नहीं करूंगा। लेकिन वो पॉलिसी किधर गई फिर? क्यों फिर आपने एक एग्रेसिव मिलिटेंट सेंटिमेंट को हवा दी, असला दिया? वो इसलिए दिया क्योंकि जब ये अफगानिस्तान में जीते तो ये इन्होंने कहा है अफगानिस्तान में हमने इतनी बड़ी सोवियत यूनियन को हरा दिया मुजाहिदीनों ने, तो हम इधर भी ये डालेंगे। तो इन्होंने डाला। नाइन्टीज बड़ी खतरनाक थी, बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया, दिखाया गया और ये देखिए कितने लोगों को मारा जा रहा है, सरों में गोलियां, ड्रिल मशीनें वगैरह वगैरह। ये इस तरह की वीडियोस हम नाइन्टीज में देखते थे और हुआ भी होगा वायलेंस। जाहिर बात है जब आप कहीं पे भी फौज जाती है तो वहां पे ह्यूमन राइट्स जो होते हैं वो नीचे चले जाते हैं, क्योंकि जाहिर बात है फिर उस वक्त आपका जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट प्रायोरिटी है वो यूनियन की इंटेग्रिटी को या फेडरेशन की इंटेग्रिटी को रखना होता है, जैसे पाकिस्तान करता है, बलोचिस्तान में क्या हो रहा है, ये सिर्फ चूना होता है कि जी हम मुसलमान भाई हैं, हमारा कलमा एक है वगैरह वगैरह। तो ये जब मुल्क को अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को बचाने की बात आती है तब कोई मुसलमान मुसलमान सब भाड़ में गए होते हैं। बंगालियों के साथ क्या किया था, वो मुसलमान नहीं थे, काले थे थोड़े। अच्छा चलो, अब ये जो अभी एक वीडियो सर्कुलेट कर रही थी, सुनिए जरा पाकिस्तान का कश्मीरी क्या कह रहा है।
फिर उस मेजर ने कंपनी के साथ मेरी बहन मेरी बेटी को उठाया। एक महीने बाद मेरी बेटी की शादी थी, मैं कैंप में रखा हुआ था, बेटी को उठाकर कैंप में ले आए। मैं बाप हूं, बाप।
हम जो मजलूम है, शायद तुम्हें आवाज सुनाई नहीं दे रही है। मैं बाप था, मेरे सामने तीस फौजी ने उसके साथ गलत किया।
ये कश्मीरी बता रहा मुझे कोई इस, इनकी ये जो भाई साहब जो हैं ये जो बात कर रहे हैं, मुझे बड़ा दुख है कि कैसे ऐसे हो सकता, कैसे हो सकता, कोई कैसे जिंदा रह सकता और कोई कैसे ये कहानी सुना सकता। लेकिन ये हो रहा है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। जो इन्होंने इल्ज़ाम लगाया, I don't know, it's not up to me, पता नहीं बेचारा जिंदा भी होगा या नहीं होगा। ये पाकिस्तानी बता रही है, कोई इंडियन प्रोपेगेंडा नहीं कर रहा, पाकिस्तानी कश्मीरी बता रहा है। और इसी तरह की कहानियाँ बलूचिस्तान से भी आती हैं, उठाए जाते हैं लोग। तो कहने का मतलब ये है कि अवाम को, मेरे, मेरे साथ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो थोड़े से पाकिस्तानियों को मैं जानता हूँ जो थोड़े ओपन माइंडेड भी होते हैं, लेकिन पाकिस्तान इस पर नहीं मानते, कश्मीर वाले इशू पे नहीं मानते, उस पर उनका पाकिस्तान जाग जाता है। मेरा सवाल है उन लोगों से कि हर चीज़ आपके मुल्क में ख़राब है, आपके यूथियों के साथ क्या हुआ, उससे पहले नवाज शरीफ के लोगों के साथ क्या हुआ, भुट्टो के साथ क्या हुआ, बलोचिस्तान में क्या होता आया, पीटीएम के साथ पश्तूनों के साथ क्या हो रहा है, शियों के साथ हज़ारा में क्या हुआ, वो एक और जगह के पी के के अंदर ही है, वो मुझे भूल गया उसका नाम, खैर उसमें स्टेट रिस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन स्टेट लुक दी अदर वे जब तालिबान उनको सुन्नी मार रहे थे, और कश्मीर में भी इस तरह का काम होता। तो जब हर जगह पे आप उसको एक्नॉलेज करते हैं तो फिर कश्मीर में क्यों नहीं एक्नॉलेज करते आप? इधर भी कुछ होता होगा। अभी आटे बिजली के ऊपर वहां पे पाकिस्तान से लेकर रहेंगे, आज़ादी के नारे लगे थे, तो आपको क्या लगता है कि वहां पे जुल्म नहीं होता होगा, लोगों को उठाते नहीं होंगे? जब बाकी जगहों पर उठाते हैं तो वहां पे क्यों नहीं उठाते होंगे? चलो मान लिया कि जब इंडिया में भी जब इस तरह की आप मुल्क को तोड़ने की बातें करते हैं तो वहां पे भी हैवी हैंड यूज होता है, लेकिन फिर बात ये आ जाती है कि आप कौन सा चूरन बेच रहे हैं, आपसे तो जो आपका मुल्क है आपसे वही नहीं संभाला जा रहा, तो आपको क्या मुसीबत पड़ी है उधर औरों के साथ पंगे लेने में? आपने मुंबई में ये काम किया, पठानकोट में किया, आपने उनकी पार्लियामेंट पे हमले करवाए, मान लिया अभी आपने खुद नहीं किया, आपने कुत्ते बिल्ले छोड़ दिए, क्या मिल गया आपको? एक इंच तो आप ले नहीं सके। मुझे याद है मैंने ये
चलो अच्छा, हारिस भाई ने कम से कम, मुझे लगता है शायद शायद उधर मैं कुछ समझने में भूल कर गया, बट मुझे लगता है कि हारिस भाई ने इधर फिर सारी चीज़ें क्लियर की कि भाई आपने ये किया, ये किया, ये किया। चलो ये अच्छी बात है।
मैंने ये कहानी पहले भी अपनी बुक में भी लिखी हुई है कि मुझे नहीं पता था कि 99 में हम वैसे ही हमें मेरे वालिद साहब को किसी ने बेवकूफ़ बना दिया, हमें नहीं पता था वो लोग कौन है। वो हम समझे, उन्होंने कहा चलो हम जरा कश्मीर आपको घुमाने फिराने लेके जाते हैं। My dad took me with him as well. तो वहाँ पे गए तो हमें पता चला वो रिक्रूटमेंट का कैंप है आज़ाद कश्मीर में। मैं मुजफ्फराबाद गया, फिर ऊपर पहाड़ी पे हमने कोई छः घंटे की मुसाफत से ऊपर गए और वहाँ पे फिर वो हाफिज सईद साहब आए, हमें नहीं पता था, now we are scared, हमें अब नहीं पता कि ये क्या है। मैं मम्मी डैडी बच्चा लाहौर से गया हुआ, वहाँ पे एक कमरे के अंदर कोई 200 मौलवी अंदर सारे तुने हुए, सुबह उठ के डंडे मारे, रात एक पूरी गुजारी डंडे मार के नमाज पढ़ो। मैं छोटा सा था, I was 14 15 years old at that time. मैं कंबल के अंदर ही दुबक के बैठ गया। फिर जब वो हाफिज आए साहब, उन्होंने स्पीच दी, तो उन्होंने फिर वो एक बंदा रजिस्टर लेके आ रहा था कि यहाँ पे रिक्रूटमेंट करेंगे या नहीं करेंगे आपको, तो वो मुझे रिक्रूट करने लगे थे। मैंने लुढ़क जाना था। My father, उन्होंने चलाकी से काम किया, उन्होंने कहा नहीं हम इसको फौज में भेजेंगे, you know he just wanted to get out, वरना वो तो लोगों के बच्चे पकड़ के कैंप में डाल रहे थे। तो मुझे भी ले, लेकिन खैर वो बेचारे गरीबों के बच्चे थे थोड़े, उनको आगे पीछे कोई नहीं था, वो उनको उठा के चलो जी कश्मीर में जाओ जहाद करना। ये 2001 से पहले की बात है ऑब्वियसली, तो उस वक्त अभी दुनिया इतनी इंटरेस्टेड नहीं थी कि कश्मीर में क्या हो रहा है। माय फादर एनीवे उन्होंने टाल मटोल करके ना उन्होंने कहा नहीं नहीं इसको हम फौज में भेजेंगे। तो उसने कहा कि फौज इन्होंने आज तक एक इंच जमीन नहीं ली, बल्कि खोई ही है जमीन। तो मेरा अब उन लोगों से सवाल है कि आपने इतने अरसे से लोगों का खून बहाया, आपने कौन सी जमीनें फतह कर ली? कुछ भी नहीं फतह किया आप, और बल्कि जो आपके हाथ में वो भी जल रहा। गलत पॉलिसियां, पता नहीं कब
और सबसे बड़ी बात हारिस भाई, ये पाकिस्तान का जो एलीट है वो ये जानता है कि वो कुछ नहीं कर सकता। शब्बर ज़ैदी को आप जानते होंगे, बड़े आदमी हैं, पाकिस्तान के पावर एलीट में शामिल हैं, एफ बी आर के चेयरमैन रह चुके हैं। उनसे एक पॉडकास्ट चैनल में बातचीत चल रही थी, उन्होंने साफ कह दिया कि आपको लगता है कि आप जंग लड़के कश्मीर ले लेंगे इंडियन से? नहीं ले सकते। सुनिए,
क्या वजह है इंडिया से जंग करने की?
सर कश्मीर एक मामला है जो हल नहीं हो रहा।
कश्मीर तो कश्मीर आपके हाथ से जा चुका है, भूल जाए कश्मीर को। कश्मीर लेना है तुमने, तुम लड़के ले लोगे। तुम क्या बातें करो यार? तुम ये कह रहे हो कि पाकिस्तानी फौज जाएगी और टैंकों में जाके श्रीनगर फतह कर लेगी, ये कह रहे हो तुम? Are you in senses? तीन दफा तुम ये हरकतें कर चुके हो, कारगिल में भी कर चुके हो हरकत, तुम्हें अभी भी अकल नहीं आई।
सर वो कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है।
शहरग थी ना तुम्हारी, कट गई। ट्रेन चला दी है जम्मू से श्रीनगर, बानीहाल पास के थ्रू ट्रेन जा रही है। कैन यू इमेजिन? तुम किस दुनिया में बैठे हो? टाटा कंपनी का प्रॉफिट पाकिस्तान के जीडीपी से बराबर हो गया है, एक कंपनी का। तो कश्मीर आज़ाद कराने चल पड़े हो, खाने को रोटी नहीं है, कश्मीर आज़ाद कराएंगे। क्या बातें करो यार।
तो सच्चाई यही है पाकिस्तानियों, जितनी जल्दी आपकी आंखें खुल जाएं, आप किसी भी कीमत पर, किसी भी कुर्बानी को देकर, कुछ भी करके कश्मीर नहीं ले सकते। ये इम्पॉसिबल है। आपने सब कुछ टेस्ट कर लिया। और ये जो प्रॉक्सी वार आप छेड़ छेड़े हुए हैं, जो ये सब कर रहे हैं ना, ये आपका बहुत भारी नुकसान कराने वाली है। यकीन मानिए, बहुत भारी नुकसान, ऐसा नुकसान जिससे उबर पाना शायद आपको हंड्रेड इयर्स लग जाएंगे, तब भी ना उबर पाएंगे आप। याद रखिएगा मेरी बात।
इनको अक्ल आएगी, को, कोई कुछ नहीं मिलता। ये अजीब पॉलिसियां इन्होंने बनाई हुई हैं। अपने लोगों के ऊपर फोकस करें, जो है उसी के ऊपर फोकस करें, उसको बेहतर करें। अपनी आवाम इतनी बड़ी आपके पास अट्ठाईस करोड़ की आपके पास आबादी है, इनके ऊपर पैसा खर्च करें। इनमें से आधों को भी अगर आपने उठा लिया तो आपकी इकोनॉमी इतनी बढ़ जाएगी। लेकिन नहीं, पता नहीं क्या डंडा इनको शुरू में, इतने लकीर के फकीर हैं, जो इनकी ट्रेनिंग हो जाती है शुरू में उससे हट ही नहीं पाते। अपनी जो ब्रेन वॉशिंग है उससे बाहर निकल के सोच ही नहीं सकते कि दुनिया ऐसी भी हो सकती है कि कोई जंग नहीं, कोई एडवर्सिटी नहीं इंडिया के साथ। अगेन उनके पास बड़ा पैसा है, पूरी दुनिया अब उनकी इज्जत भी करती है, उन्होंने जो भी काम करना वो कर लेते हैं, आपको कोई पूछने वाला नहीं है, आपकी कोई कोई वैल्यू नहीं है, आप लिटरली कोई वैल्यू नहीं है। तो, तो खैर मुझे ये अफसोस हुआ ये देख के। आई होप कि इससे ज़्यादा आगे बात ना जाए। ये जो इन्होंने किया, ऑब्वियसली ये जो भी हैं, आई होप कि इनको इंडिया की स्टेट पकड़े, इनको ढूंढे और जिसे कहते हैं ना, they should nip it in the bud, ये कहीं आग फैल ना जाए फिर से, जैसे इन्होंने पहले पुलवामा में भी करने की कोशिश की, फिर वो उसको उन्होंने काबू कर लिया। This is why I think I like a lot of people say, जैसे मोदी जी के खिलाफ बातें, ट्रंप के खिलाफ बातें, आई एक्चुअली सी अपने मुल्क के लिए तो भाई सही है ना, वो अपने मुल्क को तो स्ट्रॉन्ग है ना position, you need someone to be assertive, to be strong. जैसे हमारे यहाँ पे बेचारा प्राइम मिनिस्टर फॉरेन पॉलिसी बनाने की कोशिश करता है, उसकी छुट्टी करा देते हैं, कोई स्ट्रेंथ नहीं, कोई ताकत नहीं उसके पास। बहरहाल अभी इलेक्शन मोदी जी आए हैं तीसरी दफ़ा, लेकिन अब उनके पास उतनी पावर नहीं जितनी पिछली दफ़ा थी। तो आई होप कि इसके ऊपर वो फिर से लीडरशिप दिखाएं कि नहीं, यहाँ पे हमने डंडा तुन के रखना है। पहले जो article 370 या 270 जो रिवोक किया था, he took a stand and he went with it. भाई अपने मुल्क के साथ ठीक है भाई, जितने मर्जी चीखें चपाड़े करो, जितनी मर्जी छलांगे मारो, उठे होके नचो, उनको कोई परवाह नहीं है। And why should they have any problem? उनकी इकोनॉमी बढ़ रही है, उनका पर कैपिटा राइज कर रहा है, उनकी दुनिया में प्रेस्टीज बढ़ रही है, हर चीज उनकी साइड पे। आपके पास कुछ भी नहीं है, आपके पास वही पुरानी दो नंबरी है, वही पुराने आइडियाज, पुराने ख्यालात, दुनिया इतनी आगे निकल गई, कुछ भी नहीं आपके पास, कोई आपकी नहीं सुनता। ये जो शरारत आपने की, आई होप कि इसके अंदर कोई पाकिस्तान का हाथ ना हो, आई रियली होप सो, वरना you know it could, it's the right time for the new government of India to actually you know इनकी धुलाई करने के लिए वो बयानबाजी शुरू हो जाएगी। एनीवे आई फील बैड जिन लोगों की बेचारों की जानें ज़ाया हुई, आई होप कि ये दोबारा ना हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे
बिल्कुल पाकिस्तान का हाथ है, सबूत दे दिए गए हैं। जो आतंकवादी इसके पीछे थे उनको चुन चुन कर ठोका जा रहा है और उनकी सारी पहचान आ गई है, पाकिस्तानी पहचान है, पाकिस्तानी आइडेंटिटी है, पाकिस्तानी नेशनल है। अब इससे बड़ा सबूत और क्या दे सकते हैं। जो बात आपने बताई ना कि उस समय 2001 की बात की, वहाँ रिक्रूटमेंट चल रही थी, ये चल रही थी, तो आज भी होती है और रिक्रूटमेंट इसीलिए होती है। आप तो गए उस कैंप में, देख के आए, रिक्रूट होते होते बच गए, लेकिन वहाँ तो हो रहा है ना काम। और जब बालाकोट पे एयर स्ट्राइक की थी तो हमने उसी रिक्रूटमेंट कैंप पर स्ट्राइक किया था। हमने ना सिविलियन किसी इलाके पर जाकर अटैक किया, ना हमने किसी मिलिट्री के बंदे एस्टेब्लिशमेंट के ठिकाने पर अटैक किया। हमने उस मदरसे पर अटैक किया था जहां पर ये जिहादी पाले जा रहे हैं, रिक्रूट किए जाते हैं। और कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, पांच दरख्त गिरे, दो कौवे मरे, और 45 दिन लगे थे उस जगह को खोलने के लिए आम लोगों के लिए। 45 दिन तक वो जगह सील करके रखी गई थी, 45 डेज। खैर वो अलग बात है। देखिए जम्मू कश्मीर जिस तरह से आपके हाथ से निकला है ना, आपके हाथ से इन द सेंस पाकिस्तानियों के लिए कह रहा हूँ, पाकिस्तान के हाथ से जम्मू कश्मीर का मसला निकल चुका है। वो लड़ाई लड़के नहीं ले सकते, वो एजिटेट करके नहीं ले सकते, कुछ भी नहीं ले सकते। और इधर के जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं आप वो बात समझ गए हैं, लेकिन आप में बौखलाहट इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि आप बाज नहीं आ रहे। आप आपको लगता है कि नहीं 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 ऐसे डरा तो डरा तो, इसका जवाब बहुत बुरा होने वाला है। उन आतंकवादियों की तस्वीरें, वीडियो पूरे सोशल मीडिया पर वायरल हुई, आपने देखा उनका क्या हालत किया, कैसे हमने बहत्तर हुओं के पास पहुंचाया उसे। इससे भी बुरी हालत होगी जो उनके साथ रहे हैं, जो साथ दिया है, उनकी भी हालत बुरी है।
और आपकी बौखलाहट की वजह इसलिए है क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग जो युवा हैं वो पत्थरबाजी बंद कर दी, वो नौकरियां कर रहे हैं, वो पढ़ाई कर रहे हैं, वो स्पोर्ट्स में आगे निकल रहे हैं, वो डॉक्टर्स बन रहे हैं, इंजीनियर्स बन रहे हैं, आईएएस आईपीएस बन रहे हैं, आईएएस ऑफिसर्स बन रहे हैं, आई आई आईपीएस ऑफिसर्स बन रहे हैं, फॉरेन सर्विसेज में जा रहे हैं, लड़कियां कमाल कर रही हैं वहां की, डॉक्टर्स निकल रहे हैं सैकड़ों की संख्या में, मेडिकल की फैसिलिटीज वहां पर सुधर रही है, यूनिवर्सिटीज की फैसिलिटीज, ये वो सब कुछ। आप लोग परेशान हो क्योंकि ये सब सारी चीजें जो उस पार कश्मीर है, जिसे हम पाकिस्तानियों के पार जम्मू कश्मीर कहते हैं, वहां के लोग देख रहे हैं, वो कहेंगे अरे ये, ये तो प्रोग्रेस गजब, उनको सुविधाएं मिल रही हैं और हम कहाँ यहाँ पे आटे दाल के लिए हम मारे पड़ रहे हैं। इसलिए आप बौखलाए हुए हैं कि वो चीज़ अगर इधर आ गई, यहाँ विद्रोह होना शुरू हो गया है, और फिर एक दिन आएगा जब ये विद्रोह करके कहेंगे हम तो अपने जम्मू कश्मीर में मिल जाएंगे, फिर आप क्या करेंगे? आपकी औकात नहीं है उनको रोकने की। आप लोगों की बौखलाहट इसलिए है क्योंकि जम्मू कश्मीर में इन्वेस्टमेंट आ रही है और वो डॉलर्स आ रहे हैं, वहां के लोगों की लाइफस्टाइल बढ़ रही है, वहां के युवाओं को रोजगार मिल रहा है, वो अच्छा पैसा कमा रहे हैं, वो अपने बच्चों को अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हैं, लिखा रहे हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी जो मन करे वो बना रहे हैं। हमारा जम्मू कश्मीर आगे बढ़ रहा है। आप एक एक बिलियन डॉलर के लिए लेटे पड़े हैं आईएमएफ के आगे, हम चौदह चौदह बिलियन डॉलर हर साल हम दे रहे हैं वहां पे बजट। इसलिए आपके बौखलाहट है, इसलिए आप ये ये कायरतापूर्ण वाली जो है ना ये हरकतें आप लोग कर रहे हैं, ये भी सब बंद होंगी और इसका एक तगड़ा जवाब आपको दिया जाएगा। इंतजार कीजिए। comment करके आप बताएं आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।